असलाम अलेकम दोस्तों इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम किस तरह से अपनी मैक बुक पे मतलब मैक सिस्टम पे Android Studio को किस तरह इंस्टॉल कर सकते हैं हमारा जो प्लेटफॉर्म है Android का उसम प्रापरली किस तरह इंस्टॉल कर सकें ताके बाद में हम उस पे कोड़िंग करके अपने लिए अप्लिकेशन और गेम बना सकें तो चलें देखते हैं सबसे पहले प्री रेकिसेट टॉल्स हमारे पास कौन कौन से टॉल्स होने चाहिए ताके हम उनको अपने मैक पे इंस्टॉल कर सकें मैंने एक स्लाइड त्यार कि यह देखते हैं इसमें हमारे पास चाहर टूल्स बहुत जरूरी हैं नमबर वन जेडी के नमबर टू एंड्रोइड स्टुडियो नमबर त्री विर्च्वल बॉक्स और देन जैनी मोशन अच्छा मैं वन बाइवन इनकी थोड़ी सी आपको तारीख भी करके बताता हूं कि हगा स्टूरिक आपकी भुण हमसे पूछ येता है तो हम उसको क्या जवाब देंगे सब शीज पहले होगा JDK JDK is the Java development kit ये JDK से जो बनता है je Java development kit बनता है चीक है it is the JDK that you need for an Android application development along with the extent Android SDK means के JDK हमारे system के अंदर JDK install होगा तो Android SDK install हो सकेगा और properly work कर सकेगा ठीक है तो सबसे पहलिए JDK हमने install करना हम देखते हैं कि कैसे install करते हैं next हमारे पास Android Studio एक IDE Integrated Development Environment हम install करेंगे जिसके उपर हम properly recording करके किसी भी अपने functions application को launch कर सकेंगे इसकी प्रपर जी डेफिनीशन है Android Studio is the official integrated development environment for an Android app development based on entire J idea चलें अब हम देखते हैं कि हम किस तरह से ये चार चीज़े मैं आलड़ी चार चीज़े आपको बताऊंगा कि आप इसको कैसे किस साइट से डाउलोड करेंगे और फिर इनकी वन बाइवन इंस्टालेशन व्यां देखेंगे जी दोस्तों मैं आलड़ी ये चारों चीज़ें जो रिक्वाइड है मैं डाउलोड कर चुक हूँ लेकिन मैं आपको दुबारा बताऊंगा आपके सामने डाउलोड करने के लिए लिंक्स ओपन करूंगा आपने इनको फालो करना है अपने डेस्टॉप पे आपने इन पोड़ां इन चीजों को किस तरह डाउलोड करके किस तरह प्ली इसईटॉ बारे में देख रहे हैं तो चल्ते हैं अपने करूंडाउस दर पर यहाह पर जाने के वह गूगल करूंंग और यहां पे आकर सबसे पछले हमने जावा अज़ीके डाउनलोड करनी है तो ौर जा आप यहां से पहले लिंक को क्लिक करेंगे तो यह आपके पास कुछ इस तरह की साइडा आ जानी है अच्छा इस से पहले एक और चीज देख लें कि मेरे पास कौन सा सिस्टम में क्या इसमें अलडी जावा इंस्टॉल है कि नहीं इंस्टॉल टो map में इसको किस तरीखे से चेक करते हैं इसके लिए दो प्रासस हम यूज्ज कर सकते हैं सबसे पहला प्रासस हम देखते हैं यह पर आप लांच प्रेट पर जाएं चाहिक यह यहां पहर आनने के बाद आप यहां पर यह system preferences एक जगह पर यहां पर क्लिक करें यह थोड़ा सा टाइम लेंगा launch होने में जुए इस पर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के पाद आप यहां पर आजाएं इस पर क्लिक करें और यह launch पर यह वाला portion देखें कि यहां पर आपके पास java लिखाा आहा है के नहीं कि Java अगद आपके पास यहां पर नहीं यह हो रहा है तो इसका मतलब है कि आपके पास Java इंस्स्राल नहीं है तो आपने सबसे पहले जावा इंस्टाल करना है अपने Supreme हमें चीक है यह प्रॉसेस है दूसरा प्रॉसेस एक और हम देख लेते हैं किस तरह देख सकते हैं लांच पैड दुबारा जाएंगे और इसके बाद यहां पर यहां पर आपने कुछ कमांड कमांड कोशी होनी है सिंपल जावा स्पेस और वार्ययन छीक है जावा डैश वर्यन एंटर करें जो ही सब्सक्राइब करेंगे आपके पास यह चीजे शो कर देगा जावा वर्यन आलडि इंस्टाल एश पे जावा से सिस्ट्रम इंवार्मेंट रन्टाइम यह बी आल अगर आपके पास जावा इंस्टाल नहीं होगा तो यहां पर आगे यह जो तीन चार लाइन जो आगे हैं यह नहीं आएंगी और यहां पर लिखा सकता है कि नौट इंस्टाल या कुछ इस तरह का चीक है तो तब आपने फिर इसको जावा को इंस्टाल करना होगा अब जावा के लिए मैं आपको बता चुक हूँ यहां पर आने के बाद अभी हमारे पास जावा सिस्टम इन्वार्मेंट डिवल्प्मेंट किट डाउलोड ठीक है नीचे आएंगे एकसेप्ट लाइसेंस एग्रिमेंट इसको ओके किया ओके करने के बाद अब यह दिखें नीचे मेरे पास काफी जादा वरियंड शो हो र यहां पर नीचे देखीगा के डाउलोड स्टार्ट हो जाएगी ठीक है तो अभी मैं इसको कैसे डाउलोड कर रहे होंगे यह चीज़ हम आपर देखेंगे जो फाइल होती है वो डाट दीमज एक्सेंशन के साथ होती है तो यह देखें जेडी के जो फाइल आए डीमजी के साथ अगया है यहां पर डाउलोड कर चुक हूँ तो चले इसको इंस्टाल मैं कर चुक हूँ अलरी लेकिन दुबारत आउता हूं यहां पर डवल कलिक करे तो यह यहां पर इस तरह आजएगा दूबारा इस पर डवल कलिक करेंगे continue then install यहां पर आप अपना पासवर्ड देंगे जो आपके पास पासवर्ड होगा जो आपने अपने सिस्टम पर पासवर्ड लगाया होगा चीक है install software पर प्लिक कर देंगे शुरी पासवर्ड ऑई खल्प लगाया इसको मैं दुबारा रही चेक कर लेता हूं इंस्टाल इसको पर जोई क्लिक करेंगे यह आटमेटिक फाइल इसको एक्षेक्ट करेंगा और उनको मेरे सिस्टम पर इंस्टाल कर देगा बहुत ही simple process है कोई मिश्किल नहीं है यहां पर आपके पास कोई error नहीं आएगा चीक है यहां पर इसको close कर रहता हूं मेरे पास जावा इंस्टाल हो चुक है अच्छा अभी मैं दुबारे इसको चेक करना चाहता हूं कि किस तरह इंस्टाल सेम वही मैंने पताया था कि सिस्टम प्रिफेंसिज आप लांच पर आटकेंदर भी देख सकते हैं यहां पर नीचे आ रहता है उसके लाब यहां टॉप पे भी सा वरियन जावा का इंस्टाल कि हुए मैंने इसमें कौन सी अप्डेट्स हैं और मुखलिब इसमें काफी यह देखें जैनरल इसके बारे में आगी है अप्डेट्स में आगी है कि एट अपडेट्स वन फॉर्टिफॉर बिल्द जिरो वन सिक्ट्री एमबी करन वरियन जो आप जावा इंस्तॉल ओड और चाहां है नेक्स्ट दूस्ति चीज अब हमने इंस्ट्रॉल करनी है अंड्रोइट इस्टॉडियो इंस्टॉड्ल करने से पर इसको डाउनोड करना देखने कहां से डाउन्ड करेंगे सेम्पल उसी तरह दॉज्जर केंतर जाएंगे गूग क्लिक करता हूं तो यह मुझे में साइट पे ले जाएगा ड्वेलपर की साइट पे ले जाएगा अब यहां पर देखें डाउनलोड एंड्रोइट स्टूडियो टूपांट यहां पर आपके पास यह प्रॉसस अल्रेड लिखा भी गया है और फिर यहां पर एक वीडियो भी यहां पर यहां पर एक वीडियो भी यहां आप इसको प्लेगर के भी देख सकते हैं अगर फर्स करो मेरी वीडियो जो मैं आगे आगे त्रिक्यकार बताऊंगा आप किस तरह प्रपली इंस्टॉल कर सकते हो लेकिन अपे इस वीडियो को भी देख सकते हो ठीक हो क्या थाफ्य अपर में दॉड़कर करता हूं यहां पे यह में मैं इसको ड्रयक करके ले करके हूं यहां पर इंस्सॉलेशन स्टार हो चुकी है अभी फोड़ा सा यह टाइम लेगा फास्ट जब आप इंस्टाल करें होंगे तो यह कुछ टाइम लेता है इंस्टॉल होने में बाद में फिर यह बेलकुल एजिली और स्मूथली चलता है चले हम थोड़ा सा वेट करते हैं इसका अच्छा यह मेरे पास तक्रीवा इंस्टॉल हो चुक्षा अब मैं इसको चेक कैसे करूंगा यहां पर लांच प्रेट पर आएंगे और यहां पर यह देखे नीचे एंडरोइड सुडिय का यहां पर आइकन आच चुक है मैं इस पर क्लिक करके इसको लांच करने की कोईश्च करता हूँ यहां पर इस आप्शन पर आने के बाद मैं ओपन पर क्लिक कर दूंगा अच्छा यह इंस्टाल हो चिक है फॉस्ट रैम मेरे पास यह लोक आएगी इन सारी डिटेल्स को हम नेक्स वीडियो में कवर करेंगे कि यह हमारे पास जो आप्शन है कौन-कौन से आगे हैं लेकर यहां पर इसको सिंपल करने के लिए फस्ट मैंने क्लिक कर दिया यह वो यह वह ले लांच करने कोशिच करेंगा अच्छाइए यहां पर सिंपल मैं इसको इसी तरह जाने दे रहा हूं आध समें वीडियो में डीटेल में यह डिसकेस करेंगे कि यहां पर यह क्या चीज़ होती है इनको कैसे हम कर सकते हैं और हम अपनी मर्जी के इसकेंदर क्य हो रहे हैं तो थोड़ी दिया तक हमरे सामने ये शो हो जाएंगे तो ये देखें फास्ट लोग कि जब भी आप अंडार्ट स्टूडियो को इंस्टाल करने के बाद उपन करेंगे आपके सामने फास्ट लोग दियाएगी चीक है यहां तक यह चीज अगर आपके पास इस दिली शो हो जाती है तो इसका मतलब है कि आपके सिस्टम पे एंड्रॉइड स्टूडियो इंस्टाल हो चुक है यहां पर मेन एक्टिविटी शो हो रही होगी यहां पर कुछ कोडिंग यह सारी चीज़े हम डिसक्स कर रहे हो अब थार्ड नमर पे हमारे पास एक्टिव जो चीज हमें चाहिए अभी हमें जैनी मोशन जैनी मोशन के चीज है यहां पर मैं थोड़ा सा इसको भी डिसक्स करता हूँ जैनी मोशन basically android emulator है android emulator क्या हता है कि हम ढफं कर रहे होंगे यहां पर android solution के कैंदर उसzkोडिंग को हम किसी टरह से देख सकेंगे कि जो कोडिंग कर रहा है वो उसका यहां अप्लिकेशन किस तरह की बन रही है मिसाल की तोर पे मैं यहां पे जो भी एक्टिविटी के अंदर जावा के अंदर कोड़िंग कर रहा हूंगा यहां पे अंडराइट सोडियो के उपर तो इसको लाज़मी सी बात मैं दो जगा भी देख सकता हूं पहली चीज़ में असके साथ करेंगे जो भी आप्लिकेशन कोडिंग कर रहा हूंगा और इसका पूरा प्रोसेजर हम कैसे कर सकतें यह gjी में एक वीडियो गुरांगा इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम इस चीज़ को जो Jenis को पुरिंग कर रहे होंगे इसको हम application को किसी विर्चुल डिवाइस इस laptop के अंदर इस Mac के अंदर ही एक विर्चुल डिवाइस की ऊपर किस तरह से देखा करेंगे तो इसके लिए भी फिर मजीद दू अप्शन होती है पहले अप्शन तो होती है कि यह Android SD के साथ ही Android Android SD के मैंजर इसके अपना ही एक एमिलेटर होता है हम उसको इंस्टाल करेंगे और अप्लिकेशन को उस पर किस तरह देखा करेंगे बहुत ही जवर्दा सब्सक्राइब चलें देखते हैं इसको कैसे डाउनलोड करते हैं कैसे इंस्टाल करते हैं सिंपल आपने जैनी मोशन इंटर किया जैनी मोशन एंड्राइड एमिलेटर और स्वाद यह डाउनलोड पर आपके लिए अच्छा तो अब हम देखेंगे कि स्वादuser को कि स्पी डाउनलोड कर सकते हैं और तो चैनी मोशन को इंस्टाल करने के लिए एक तो दफ ट एम साइड से डाॉनलोड कर सकते हैं सिंपल आप सेर्च करेंगे जैनी मोशन फ्री डाउनलोड और उसके बाद यहां पे आप किसी एक लिंक को क्लिक कर दें चीक है आपके पास इस तरह की साइड आ जाएगी जैनी मोशन फ्री पर्सनल यूज के लिए होता है इसके लिए आपको फ्री अकाउंट आना पड़ेगा यहां पे लॉग इन करेंगे और यहां पे लॉग इन करने के बाद प्री अकाउंट जो आपने बनाया होगा साइन इंड कर देंगे तो यह आपके पास इस तरह काउचन आ जाएगा अब यह देखें मैं Mac के लिए कर रहा हूँ तो यह कहता है कि 400 MB डिस्क स्पेस होनी चाहिए तो जी भी रैम हम इसको देंगे चीक है अगर चेंड करना चाहिए तो यहां से इसको चेंड भी कर सकते हैं यहां से मैं इस पर डाउल्लोड पर क्लिक करूँगा तो यह डाउलोड स्टार्ड हो जाएगा और इसके साथ अगर फर्स करें जो चीज हम MINDOW पर देख रहे होंगे हम यहां पर देखेंगे कि कैसे हम इसके लिए इसको वरिट्व बॉक्स के साथ और virtual box के लगाधा दाओनर्ड कर सेकें दैने इंस्टाल तो चले हमने यह हां पर जैने मोशन डाऊड़ कर लिया नेक्स्ट एक वरची जो रहेगी विर्यूल बॉक्स विर्यूल बॉक्स डाउनर्ड करना है इसके लिए विर्शुल बॉक्स पे पहले लिंक को क्लिक कर दिने है यहां पे आने के बाद अब यह देखें विर्शुल बॉक्स के हमरे पास मुख्रिब बढ़ियन है हमने उस अप्रेटिंग सिस्टम एक्स मैट के लिए यूज़ गोटा है अब इस तक क्लिक करने और यह कांवरे पास तक दार अ दस्टार्ट होगी स्टार्ट है तो यह माहरे पास दौनों सौटिब और शक्रिचिके हैं विचुल बॉक्स भी और जनी Holly इमसे स्टार अर यह विच्टियल बॉक्स कंस्टॉल काम दक्रों कहा इसको continue किया, then again continue, installation location अगर change करना चाहते हैं, तो यहां से कर सकते हैं, otherwise मैं same रहने देता हूँ, तो आप अपने मर्जी से change का सकते हैं पासवर्ड दिया अपने सिस्टम का और यह साफ़वेर मेरी Mac सिस्टम पे install हो चुका है, चीक है, इसको close कर दें, okay next अभी मुझे जरूरत नहीं है कि मैं इसको check करूँ, बस हमने next अब जैनी मोशन के install करना है, तो इसके लिए डबल क्लिक करूँगा, जैनी मोशन पे, जैनी मोशन पे दोनों को drag करके मैं अप्लिकेशन के अंदर ले जाऊँगा, चीक हो गया, अब ही हम चेक करते हैं, जैनी मोशन हो चके है कि नहीं, इसके लिए मैं जैनी मोशन पे क्लिक करूँगा, जैनी मोशन पर पर्सनल यूज, अगर यह हां पे यह इसलिए अपन हो जाता है, तो इसके मतलब हमारे पास प्राप पर इंसाल हो चका है, अब यह मुझे कह रहा है कि आपने कोई विर्चिल डिवाइस नहीं बनाई हुई, तो क्या एड़ करना चाहता हूँ, मैं यहां पे इसको येस करता हूँ, चीक है, यहां पे अब मेरे पास वर्जिन्स हैं, 4.1, 4.2, 4.3, जो वर्जिन आप स्टार्ड में कोई भी एक कैस्टम यूज़ करना चाहते हैं, आप यहां से कर सकते हैं, यहां पे सेम नेम अगर नाम चेंड करना चाहते हैं, आप कर सकते हैं, नेक्स्ट करें, तो यह मेरे पास एक विर्चल डिवाइस यहां पे डॉन्लोडिंग उसको स्टार्ट कर देगा, और बुनाआ के मुझे शो कर देगा, थोड़ा सा वेट करना होगा, डॉन्लोडिंग पे लॉगन होना ज़रूरी है, यह देख रहे हैं, जैसे कि नीचे शो हो रहा है, मैंने जो जीमेल अपनी लगाई है, उसके तरो मैं यहां पे लॉगन हो, तब ही इसको क्रेट कर रहा है, अगर आप लॉगन यहां से नहीं होंगे, मतलब साइन नहीं होंगे, तो यह कोई यह डाउलोड कर रहा है, बैकेंड पे एक डिवाइस बना रहा है, जब तक ही होती है, तब हम इस वीडियो को स्टॉप करते हैं, अच्छा, मैं एक और चीज़ यहां पे बताता चलूँ, कि इस जैनी मोशन का फाइदा क्या होगा, जैनी मोशन बेसिकली एंडॉइड विर के लिए बना रहे हैं, दूसरी जैली बीन के लिए बना रहे हैं, तीसरी लॉली पॉप के लिए हम बना रहे होंगे, या मुफलिफ डिवाइस के लिए बना रहे होंगे जब, तो हम कहां फिरते रहेंगे, मुफलिफ मॉबाइल पे ले जाके उनको टेस्ट करते हुए, तो पर हम यहां पर विर्ट्यूलि टेस्ट कर सकते हैं, रन करके चेक कर सेक्टे हैं कि रन होने के बाद लॉच्छ आप्लिकेशन किस तरह हमेश्ज होगी, कुछ चैंजेंगें अगर हमें करनी हो, तो हम पौरण हम यहां भी कर सकते हैं, तो ठीग है, यह हमारे प्रॉसेस को टेस्ट किया करूंगा जब मैं बना रहा हूंगा अप्लिकेशन तो मुखले वर्जिन के लिए में टेस्ट किया करूंगा तो चलें यह 94% हो चुक है डाउनलोड तक्रीबन एक से डिर्टमेंट और हमें गजार करना होगा मेरे पास थोड़ी स्लो है अच्छा हमारे पास डाउनलोड हो चुक है अभी यह उसको डिप्लोई कर रहा है विच्ट डिवाइस को बैकेंड पे थोड़ा सा काम हो रहा है हम दोबारा वेट करते हैं अब यहां पर फिनिश करूँ गई करूँगा अभी अमेरे पास एक डिवाइस वह बन गई है इस डिवाइस पे घुलिक करके मैं जब डिवाइस में पास इस तरह होगी जिस तरह हमारे पास मोबाइल शो हो रहता है ऑंड्रोई एंडायड मोबाइल की स्क्रीण होती है यहां पर देख रहे हैं नीचे यह free personal user है चुंकि हम free student इसको use कर रहे हैं तो हम इसको free use कर सकते हैं अगर आप paid version किसी company के लिए काम कर रहे हैं तो आप paid version भी ले सकते हैं चीक हो गया चलें यहां से यह देख रहे हैं तकरीबन हमारे mobile के look आच चुकी है यहां उसके क्लिक करने के बाद यह जितनी पी अप्लिकेशन होगे रहे हैं यहां पर शोचिक हैं अच्छा हमने इसको use कैसे करना होगा सेम अभी हम दुबारा चलते हैं android studio पे यहां पर आने के चीक है नीचे browse repositories और यहां पर आने के बाद आपने आके सर्च करना है जैनी मोशन चीक है जैनी मोशन पर सर्च करेंगे यह राइट सेट पर आज एक लगिन आ गया जैनी मोशन के नाम से यहां से इसको मैं इंस्टॉल कर लूँँगा तो यह हमारे android studio के साथ इंस्टॉल हो चुका है अब यह कह रहा है कि android studio को restart करें मैं जूँए इसको restart पे क्लिक करता हूँ तो android studio जब restart हो कियाएगा तो हमारा जैनी मोशन उसके साथ अटाच हो चुका होगा हम android studio के अंदर से जैनी मोशन को access किया करेंगे तो देखते हम किस इसको access कर सकते हैं चले हमारे पास यह first application show हो गई है hello world वाली जो भी है अभी हम देखते हैं कि जैनी मोशन वारे पास किस रटाच है तो यह यहां पर देखें जैनी मोशन डिवाइस मैनेजर यहां पर मैं क्लिक करूँगा तो यह मेरे पास जो भी मैंने android डिवाइस बनाई गूगल एकसेस वाली वह यहां पर show कर रही है यहां से मैं इसको start करूँगा तो वही डिवाइस वही जैनी मोशन वाली जो चीज़ है वहां से मेरे सामने शो होना चुरू जाएगी पहली चीज यहां से मैं इसको देख सकते हैं चीज़ हो गया हेलो वाली जो अप्लिकेशन है उसको हम आप कैसे इस पर रन कर सकते हैं वो चीज़ भी देखते हैं यहां से इसको close करते हैं और यह देखें यह अप्लिकेशन है अब इसको मैं उस device पर रन करना चाहता हूं तो रन करने के लिए यह हमारे पास play के एक बटन अच्छा यह सारी जो चीज़ है यह जो मैनू बार है और यह जो निचे जितनी भी आप्शन इस पूरी सपीन को हम नेक्स वीडियो में डिसकस करेंगे कि यह एक एक चीज़ को पकड़ कर देखेंगे कि यार यह चीज़ कैसे हो सकती है अब यह मुख्तलिफ इनके आप्श चीज़ करेंगे हम आगे देखेंगे किस तरह की चीज़ है यहां से जैसी मैं प्ले का बड़न दबाऊंगा तो यह चीज़ अर्टमेटिक यहां पे शो हो जाएगी कि देखें वो ही अप्लिकेशन यहां पे लांच होके आगे है अभी फालन तोड़े से ऊपर दीचे हो गया है इंपक हम इन चीज़ें को देखेंगे किस तरह इसको इम्मेंट किया जाता है तो यह चीज थी कि वह अप्लिकेशन अभी आमर पास यहां पे इसतरह होगोगी इस पार्ट में यह देख्या है कि सबसे पहले Android Studio को किस तरह इंस्टॉल करेंगे Android Studio को इंस्टॉल करने से पहले हमारे पास Java JD के उन्हें जरूरी है चीक है उसके बाद हमने देख्या है कि जब हम अप्लिकेशन बनाया करेंगे तो हम विर्चुल डवाइस पे किस तरह टेस्ट किया करेंगे उसके लिए हमने जैनली मोशन के इंस्टॉल किया प्रशन करने के लिए विचल बाक्स का अमना ज़रूरी है तो उप्लमिला के टोल हमने चार साट फिर इस वीडियो के अंदर देखें और चारों इन तहई आइंब बहुत जरूरी हैं इन चारों को इंस्टॉ एक स्वी आइकन जितने हैं इंसर को बारी बारी हम देखेंगे और कि हम इनको कैसे यूजिस कर सकते हैं उसके बाद पर इंशाओला हम कुछ कुछ बेसिक्स पर जाएंगे कुछ जावा की बेसिक्स पढ़ेंगे जो हमें इस गोर्ष के अंदर जरूरी होंगी जो कि अगर आप ने अलड़ी सीखी विया तो बहुत अपरदास्त है अगर नहीं भी सीखता हुआ तो इंशाल्ला मैं पूरी कोशिच करूगा कि अपनी सें जैएंगे जिस कोछ मोटे मोडे काउड करने कोश्ष फंुछ करेंगे कोच संटर्च जो च्रिकार होता है उसको लुटका इसको देखने कोश्ट करेंगे आप ये बहुत आसानी से देख लेंगे और सीक καफ लिंगे तो चलें चीक dar gratuit को यहम्न एक्ट वीडियो में बिलते वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेय्ट करें मेरा के इनफरमेशन के नहां से उस पेज को लाइफ करें यूटूब के चैनल है Infocamp जितनी भी मेरी ये वीडियो एंड्रॉइड पूर्स के वीडियो इसके लावा और भी काफी जादा ट्रीटोरियों मैंने बनाए हैं tips and tricks, mag की tips and tricks, earning की कुछ tricks हैं और कुछ languages के हैं, कुछ short pair की trainings हैं, इस सारी चीज़ें मैंने इस YouTube के चैनल एंपनों के मपे डाली हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताके आपके दोस्त भी ये सीख सकें और जितना ज़दा आप इस चीज को फेलाएंगे आपको उत्रा ज़दा, definitely आपको भी बेनेफेट होगा, मुझे भी बेनेफेट होगा, और मुझे इसी चीज की आपसे त्वक्तो है, तो इनिशाला मिलते हैं, तो गाईज मिलते हैं नेक्स वीडियो में, इनिशाला मुझे इजादत दीजियें, आला देखियो खफियें, कि इनिशाला मुझे ऑन थीजियें की थीजाद को उने वीजक